Raat ka rahasya। गांव की शामें हमेशा सुहानी होती थीं, लेकिन आज अजीब सी शांति छाई हुई थी। संदीप, जो एक पत्रकार था, अपने गांव में छुट्टियों पर आया था। उसे पहले ही लगा था कि इस गांव में कुछ अजीब सा चल रहा है। गांव वाले भी उसकी इस आहट को समझ रहे थे और बार बार उसे चेतावनी दे रहे थे कि वह रात के समय बाहर न जाए। एक रात, जब चांदनी पूरी रात तक चांद की चांदनी बिखेर रही थी, संदीप ने सोचा कि वह एक बार फिर से गांव की गलियों की तहकीकात करेगा। गांव के बुजुर्गों ने उसे बताया था कि गांव के पुराने किले में रात के समय अजीब अजीब घटनाएं घटित होती हैं। संदीप की जिज्ञासा ने उसे किले की ओर खींच लिया। किले में घुसते ही संदीप ने महसूस किया कि वहां का वातावरण भारी और तनावपूर्ण था। अंधेरे में छिपे हुए किले के खंडहरों में वह धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। अचानक उसके कानों में एक रहस्यमय गूंज सुनाई देने लगी। संदीप ने कान लगाकर सुना, मदद करो। संदीप ने आवाज की दिशा में बढ़ते हुए एक पुरानी सी सुरंग का पता लगाया। सुरंग के अंदर कदम रखते ही वह एक चमकदार रोशनी में पहुंच गया। वहां उसने देखा कि एक पुराना दर्पण चमक रहा था, जिसमें एक परछाई थी। परछाई ने कहा, मुझे मुक्त करो और मैं तुम्हें वह राज बताऊंगा जिसे तुम्हारे गांव वाले छुपा रहे हैं। संदीप ने हिम्मत जुटाते हुए दर्पण को छूने की कोशिश की। अचानक उसकी आंखों के सामने एक दृश्य उभर आया। गांव के लोग एक गुप्त अनुष्ठान कर रहे थे, जो हर साल रात के समय किया जाता था ताकि गांव को बुरे आत्माओं से बचाया जा सके। वह जान गया कि यह सब एक प्राचीन परंपरा का हिस्सा था, जिसे वह अनजाने में उल्लंघन कर रहा था। संदीप ने समझाया कि यह अनुष्ठान सिर्फ गांव की रक्षा।